आप सवाल पुछने जाएंगे कि वह क्वेस्टन की आदत हो गई है आप करो सुबाद में हम पन्दी ने करने हैं तो राखी जी आप बहुत ही बड़ी खुशी की बात है जो एनॉंस्मेंट हुआ आपके बायोपिक का मैं आप से जानना चाहती हूँ आप कितने एक्साइटर हो कि बायोपिक बनाना मतब अपने में एक बहुत बड़ी बात हो जाती है मेरे लिए सप्राइज ही था बैंगलर में आके मेरी सिस्टर शेली और मेरे भाया राम भाया और मोहमद जी और एक मोहमाद और जो हमारे फ्रेंड है बिलकुल शाबाज जी ये सब लोग ने मिल के आज डिसाइड किया और इतना बड़ा सप्राइज मुझे दिया है and I'm so damn happy के मेरी बायोपिक बन रही है finally you know and मेरी बायोपिक कोई मामूली नहीं है जितना राकी सावन ने 20 सालों में लोगों को हसाया है उतना ही रूई है 20 सालों से उतना ही तड़पी अपनी जंदेगी में उतना ही एक शोपड़ पट्टी से एक लड़की without any godfather without any education without any good food without any good clothes या तिन तिन चार चार दिन के फाके पढ़ते थे जिन्होंने खाना भी निखाया वो राकी सावन यहां बॉलिवुड तक यहां से यहां तक की जरनी मेरे पास यह मेरी बायोपिक तो यह मेरी बायोपिक जो है मुझे नहीं पता इसके कितने सीजन होंगे क्या होगा डिरेक्टर कौन लेंगे किसका म्यूजिक होगा कौन आर्टिस्ट होगा अभी तो हमने दो लोगों को पीछ कर रहे हैं आलिया भट और विद्या बालन जी इनको पीछ कर रहे हैं तो आज मैं और मेरी सिस्टर मेरे भाईया प्लीज हात लगाए और हमारी प्रेडूसर साब को प्लीज मुमाद उड़ो ना यह मेरी बायोपिक है यह मेरा यह एक बात में प्लीज बैठके क्योंकि माइक नीचे है तो दोस्तों क्योंकि माइक नीचे है दोस्तों मेरे पिछले एक साल के सफर में पहला दिन आज खुशी का आया है कि मैंने कुछ अच्छा काम किया है वरना जिस हिसाब से मेरी जिन्दगी जो नर्क बनी है जिस आदमी नर्क बना दी है मेरी जिन्दगी को हस्ति खेलती लड़की जो हमेशा पापाराजी के सामने दुनिया को हसाने वाली शेरो शेहरी करने वाली कॉमेडी करने वाली लड़की को एक दम इस आदमी ने जो मेरी जिन्दगी को नर्क बना दी है वो पूरा बायोपिक्स जो है मेरा बच्पन से लेकर अभी तक जो है वह पूरी बायोपिक सर्मेन आपको दे दिया ये आपको दे दिए अब आपके जम्मेदारी आप बनाईए एसी आपको मुबारकबदी देता हूं मेरा एक कंडिशन में जी आलिया बट और विद्या बालन से बहुत के आप से बयान करने के आप की सिस्टिर आप पेड़े हमारे लिए उप्रिक के लिए आप ही बेड़े बेड़े हैं दिस इस माइप उपीनियन एंड कंडिशन यह सी जैसे मोहमध भाई ने कहा कि राखी क्योंकि यहां है और आप सब राखी को बहुत अच्छे से जानते हैं कि वह किस तरीकी कि खुली किताब है जिस तरी कि उसके उपर लांचन लगाए जा रहे हैं तो क्योंकि यह सारे लांचन किसी ऐसे आदमी ने उठाए है जो मैसूर से उठके आया है मैसूर का रहने वाला है तो हम लोगों ने थोड़ी सी यह कोशिश किया जिस तरीके से मैसूर बहुत सुंदर है लेकिन इस एक गंदे आद को ने यह डिसाइड किया है कि जो हमारी राकी जैसी थी और जैसी है दुनिया के सामने लाने के लिए वो बायोपिक आनी बहुत जरूरी थी तो यह डिसीजन जो राकी है जो राकी थी एक इंसान के बोलने की वज़े से राकी चेंज नहीं हो जाएगी राकी जैसी थी आप लोग इस Bayopic में देखेंगे बहुत-बहुत शुक्रियादा करना चाहूं कि पूरे मैसूर का महमद जी आपका कि अप मैसूर से आके इनोंने decision लिया मेरे राजारम भाया शैली और महमद जी इनोंने decision लिया कि हम, अफकोस महामंद्च मैरा भाई, अफकोस इनको कैसे बूल सकते हैं? इन लोगों ने decision लिया कि हम मैसूर से आपको एक भी आप हमारे महसूर की बहू है, नाम की अब तँ नाम की हुई ना तो बहुत दुख दिया अब हम सब मिलके आपकी बायूपिक बनाएंगे रहेकर कहा जाता है कि बहुए बेटियां होती हैं बहुए जो हैं बेटियां होती हैं उस लड़के ने तो ये प्रूव नहीं किया लेकिन वहां के बड़े जितने भी हैं मैसूर के जितने भी बड़े हैं बड़े बुजुर्ग हैं वो इसे अपनी बेटी मानते हैं और इसी नाते से वो इसकी जो चवी है वो आप लोगे के सामने दिखाना चाहते हैं तो यही इस बायोपिक को लेके पूरा मुद्दा है राखी की असली जो असलियत जो हम सब जानते हैं और हमने देखा है किसी एक इनसान के कहने से वो खराब नहीं हो सकती है और यह बोलता है कि एक सकंदा आपको माईट लेंख अप किस ने करवाया उससे पहले वो क्रैस्ट में थी जब आदिल खान दुरानी को जब यह शादी हुई उसके बाद तो इस्टलाम धरम को खुबल किया न? प्रॉम्टली खुबल किया न? और ये एक लंगा आदमी है आदिल खान दुरानी जो खुरान को without clothes, खुरान पे हाथ रखके कसम खाता है तो इस्टलाम का और खुरान का और धरम का कोन मजा कुड़ा रहा है तो भी फ्राइंक कौन मजा उड़ा रहा है राखी उड़ा रही है देखो राखी से जब उसने शादी की तो उसको फोर्स पुली इस्कलाम खुबल करवाया इस्कलाम खुबल करवाया और आज बोलता है सारे धरम के साथ खिलवाड कर रही है राखी सावन तो उसके मेरे पास फोटोस है कि जो उसने कुरान विताउट कपड़ा जो हम लोग के इसमें बोलते हैं विताउट कफ़ूर्दू हम लोग पुरान का नाम भी नहीं ले सकते और उसले हौ मुझान में आपको आपको कोई कहने की और मीडिया को बताने की जरूरत नहीं है, तो सबाल ये उठता है, जो आप खुद मुस्लिम होके, ये तो मुस्लिम जो भी धरम में आये, उसकी नर्सरी क्लास में आये, इसमे तो अभी एशन दिया है, विदाउट पैंट इस दुटिंगा कुर तो ये इतना बड़ा छूटा और मकार और कमीना आदमी है, कि सब जगा खुद मेरी सुपारी बाट ते घूम रहा है, जब ये बैंगलूर आया, तो सप्पे बोल के घूम रहा है, तो मुस्लिम उसका पान बाट दो, शाबास को मार दो, वह तुमारी सुपारी ते रहा, त शाबास को मार दो, तुमारा भायोपिक का डी ओपी बता है कौन है, हमने जिससे बात किया, शाबास ने मुरगई का बच्चा है, जो ब्रोकन बट ब्यूटिफुल किया है, अनिकार वर्मा जी, तो वो उनके प्रॉबबली डी ओपी रहेंगे, जिसने कमांडो किया है, बह जितना उसको बारे में बात करेंगे, उतना उसको इंपोर्टेंस देंगे, तो आज ये पॉजिटिव नेचर में बात करेंगे, तो आज ये पॉजिटिव नेचर में बात करेंगे, तो आज ये पॉजिटिव नेचर में बात करेंगे, तो आज ये पॉजिटिव नेचर मे मैं तो अभी एही काम कर रहे हुए Quickly I wanted to answer a few questions After I gave interview in Mumbai, I think most of you guys came in the last minute I had requested you Hindi भाया, Hindi आपको, सब लोगं को last minute में मैंने बुलाया जिस्तिन मैं जाना तब एक दिन पहले, बहुत लोग आये थे I had expressed all my views I think after that Mr. Adil Khan was shut for some days and he never spoke anything back and I had openly challenged him to come out and talk about me and after that he never took out my name and he was never ready to acknowledge with any of you guys about what is going to happen and what I spoke was wrong Today out of the blue he आज बोलता है कि राकी सावन जी एक लाँच करने आ रहा है He is such a fool, idiot Okay उसको यह भी पता नहीं, बी भी पता नहीं कि क्या हो रहा है, कब हो रहा है उसको पता नहीं कि हम बात कर रहे हैं Actually biopic Adil, definitely you will wait and watch This is done exclusively to make sure आज के जमाने में जो तू दाल रहा है ना comments पैसा देके, वो comments नहीं We are going to reach each and every house of India throughout the world Bollywood fans, Rockies fans and there are going to be 10 other actors coming in this All big actors And we will make sure the reality is exposed there We are not here to show about anything else But majorly, see you might be famous today Because of Rakhi Which you are making controversy Today I am talking about the whole challenge You are talking about the Supari I am going to go here The way of the show is coming My name is the one अपकी सूपादी रहा है लेकिन आपने लिए एइसा भी गाहा था कि उनके पुछाएं नहीं पुछाएं नहीं उनके पुछाएं नहीं उनके पुछाएं नहीं पास तो खाने की पैसे नहीं पैसा लिया था इसका सबूत राकी ने पेश किया है और कोर्ट में भी दिया है और पुलिस स्टेशन में भी दिया है उसके लिए जब राकी सावंत को पटा के पैसा ले सकता है तो अभी तो अर्दगर्द बहुत सारी मचलिया है वह आज मैं कहना चाहती बॉलिवुड में आया है एक अमीर आरतों को पताने उसने मुझे कहा है मेरी दो चार बड़ी-बड़ी अमीर फैंडों को पताना चाह रहा था लेकिन मुझे मेरी फैंडों ने स्क्रिंशोट बेज आज मिला तो दूसरे दिन के ता हाई होटी यू लुक सो हॉट हाला कि वो भी यू नो और यू लुक सो हॉट सेकेंडे वह था यार तिरा अजबन कैसे मुझे यह मैसेज करता है मैं वह तू अमीर है ना तू अमीर है ना इसलिए वह सब को पटाना हर अमीर उसके पास एक प्रणा नहीं होगी हर अमीर और पटाना चाहता है और सिब उनसे पैसा लुटना मुझसे लुट लिया अब मैं पहले में उसके लिए परी थी अब मैं वह से मुझे अभ्यूज करता है तो भाई उसके पास मेरे पैसे हैं आज मैं इसलिए पुलिस में नहीं जा रही है वो चेख लेकर अनस भाई सना खान के हस्बंड अनस भाई जो मुप्ति भाई है उनके पास मेरे सारे चेक है उन्होंने अल्ला की कसम कहिए कि मैं आपको चेक नवेंबर में दूंगा, आपको समझ में आ रहा है, तो मैं वो भले आजमी, अल्ला का बंदा है, उनको मैं नहीं चेड़ना चाहती हूँ कि वो अल्ला की कसम नहीं तोड़ेंगे, जैसे नवेंबर आएगा, अनस भाई, जो मुफ्ती भाई है, जो सना गान के अस जानिया उसको बना ले दीचे, जीत सचाई की होगी, पिछली बार भी जीत सचाई की होई थी, जब वो अंदर गया था, और जिस तरा के वो मीडिया में ट्राइल कर रहा है, जैसे कि राखी ने खुच जाके कोट में गुहार लगाई है, कि कोई भी मुजरिम, अभी वो उ एविडेंस के साथ छेर छाट ना करे, किसी भी विटनेस को ना भढ़का है, वो तो विटनेस को छोड़ो, सारी दुनिया को भढ़का रहा है, तो यहां कहीं न कहीं, जरूर मानूनिय जज्ज, और जो भी हमारे देश का सविधान है, और जनता है, वो देख रही होगी, कि वो किस तरीके से सबूतों के साथ और लोगों के साथ खिलवार कर रहा है और राखी के खिलाफ लोगों को भड़का रहा है कंप्लेनेंट कंप्लेनेंट जो है इस वक्त आदिर्खान दुरानी नहीं है राखी सावन्द ہے और वो complainant के against इस तरीके के बे बुनियाद जिनकी कोई बुनियाद नहीं है जिनके कोई सबूत नहीं है वो राकी के उपर अलग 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 तरीके से बार कर रहे हैं ये हमारे कानून के बिल्कुल भी जो है बिल्कुल भी कानून के तरीके से ये सही नहीं है मैंने अभी मुझे जब उनकी बेल होने के बाद उनको अपना नया करियर स्टार्ट करके कहीं चले जाना चाहिए था उसके बदले उन्होंने आ के ये गंद किया है अब व मैंने बenn का बैल का लिकिशन और कोट में किया है उसका भी उन्होंने मजा पढ़ाया है तो दाले, उड़ा ले! जो उसने डाला है justice एक पसुं सकते हैंगा एक करेंपिश्ट को और कम थे इसमें पर 15-15 केस पणना 5 पणना इसन चलरे इस पर कोकी तो जेस्टीस हो सकते हैं, क्या बोलके जेस्टीस का पेज पुला हुआ है तु नहीं, जेस्टीस फॉर आदिल खंदुरा नहीं, बहुत अच्छा इमाम का काम करके है, कई लोगों को मदद करके है, किस चीज पर तु बोल रहा है, एक बोलता है, राखी सावन ने जेल में डल है, बहुत अच्छा है तु लोगों के साथ, राकि का मजाग बनाए हो थेरा एलिगेशन, तु बोलता है, राखी ने तेरे को जेल में डल वाया, किस मुझ से बोलता है, तु राकि को जेल में डल वाया? खानुन किसी की कारवाई के बखर रेप केस बैठ सकता है कि चलो इंडियन गवर्मेंट, इरानियन गवर्मेंट, दोनों गवर्मेंट मिलके आप पे रेप केस क्या ऐसी ही डाइए? तन मेरे पांच पति भए रावन के कितने सेंत है? दस में डूंडके निकालें वल्ले में लेडी रावन हो डावन के सार पांच हो या पचास हो तो राखी के बारे में जाता था ना? मैं दूद पीता बच्चा वो नहीं जानता था ना जब शादी हुआ राकी क्या है तेरे को पता था ना लेकिन तूने जो हरकत की है जो मासुम लड़कियों के साथ 5-5-6-6 शादियां करके बोलता है मुम्ताज दुरानी मेरा मा का नाम नहीं है इल्यास दुरानी मेरे माम का लाम नहीं है क्या नानखती के बाट्य बैठे है क्या हम लोग है पर उसकी मा का नाम है मुम्ताज दुरानी अगर हस्बेंड को शादी नहीं तो दुरानी जोड़के क्या खान डाल देगे क्या पूरा जूट कैसे सच जूड बोल देतार दुनिया कैसे आप यकिन कर सकते हो उसकी मा को महसूरे में कोई फोन करो मुम्ताज दुरानी उसकी मा का नाम है मीडिया में उनके आगों में धूर डालता है कभी इस मासूम सूरियत पे मच जाए ये एक फ्रॉड है ये सब भोल रहा है क्या राखी राखी एक ओपर आटेड गल है तो गलत लग रहा है अर भाई पहले मई aussi बोलना सीह ले मै होता है मै वही त्चे बोलना नहीं आता है तो मै की परिभाषा तुझे क्या पता होगी तू मै ही है मै हूं थीक है पहले मैब ऻिखते परोल मै क्या हूं तू वह जानने사 माल gua के माहिट से कुछलेशना जहारा है कि मैं गलत हूँ, उसने चैलेंग किया तो ना, I think it had come out in the media, right? यह तोल में आज भी कुछ बोला है कि आप 10 लोग को कड़े कर सकते हो, पैसे लोग को कड़े कर सकते हो, हम जाएंगे मुसलिम के बड़े-बड़े कि मैं आज भी कर सकते हो, हम जाएंगे मुसलिम कर सकते हो, हम जाएंगे मुसलिम कर सकते हो, हम जाएंगे आदिल कांदुरानी, I will start hashtag justice for Rakisavan from in front of your house, I will start this campaign in front of your house in Mandi, Mohala, Mysore, be ready for it, the entire educated society of India is going to stand by it and we are going to make sure this is going to reach to each and everybody, all your crimes, all your tactics, all your strategies, all your ideas will get exposed from tomorrow morning, please be ready, all the best for you, whatever you want to do, if you want to frame me, if you want to frame me, If you want to do an interview, please do it tonight, I also want to watch it, because I need to break mad. I gotta do something But if she talked a little, if she talked a little, she can do something Why would it She can challenge some One of the challenges you have, says Please talk, let's have open talk Muhammad ji will tell things We don't say it जो बोलता है, किसी किसी को ले कि आके मीडिया में बिठा देती है, तो तू क्या वेडिंग काड ले के गूम रहा है कि है, जो जो नवे-नवे लोगों को ले का आके ऐका बिठा रहा है, जिनोंने आइफा अवार्ड और कौनसे बड़े अवार्ड आवर्ड? गजादासाइट प्लावर यह लिए बड़े-प्लावार खिए ना छिन को लेकर आ राया नो पुर राया वे अच्छी बात ना तेरी बड़े से दुपारा काम ले रहा है उनको इप्टो रही है विचाले दिख भी न ही रहे है या कोही दी रखी आखी अप रमातों कोई बना झाल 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 झाल